exercise 8.2 class 10th mathematics और chapter का नाम है trigonometry 8.2 को continue करेंगे let's get started the video here so exercise 8.2 इस exercise के अंदर सबसे पहले हमें आना चाहिए टेबल अब आना trigonometry टेबल टेबल ठीक है जैसे हमें find out करना है sign 30 degree sign 30 degree की value क्या है हमें मालू करना है 1045 डिगरी की value क्या है तो यह सारे parameters हमें find out करने है तो यह बार बार आपको value sign 30 1045 की कहां से मिलेगी क्योंकि सारी exercise के अंदर हमने value जी पुट करनी है तो आपको क्या करना है आपको सिर्फ ए counting लिखनी है that is 0 1 2 3 4 ठीक है साथ साथ करेंगे आप लोग 0 1 2 3 4 सभी को 4 से divide कर दे 4 4 4 4 4 4 सभी को 4 से divide कर दे इसके बाद इसके उपर कर देंगे square root सभी quantities के उपर done done अब इसको calculate करते हैं यहाँ पर हम लिखेंगे sin theta उसके बाद cos theta cos के बाद tan theta कल जब हमने यहाँ पर लिखा था पंडित बदरी परशाद हर हर बोले तो यहाँ पर measurements कैसे की यह थे sin theta cos theta tan theta sin का उल्टा क्या होता है cos secant ठीक है S कांसे स्टार्ट हो रहा है C से C का उल्टा क्या है secant theta tan का उल्टा क्या है cot theta यह concept आपको पता है अब साइन का उल्टा हो जाता है students this is the sign के नीचे देखें sin के नीचे उल्टा क्या हो जाएगा को सिकन ठीक cos का उल्टा क्या होगा cos को ऑल्टा का जाएगा secant theta tan का उल्टा का हो जाएगा cot theta ठीक है है तो यहां पर हम ऐसे वैलिउस निकालेंगे साइन को सीकेंट सीकेंट और कॉट ठीक है जी यह वैलिउस आएंगे साब से पहले इसको सॉल्व करेंगे तो यह लाइन समस्थ कुछ कंटीनू कर देते हैं आसे कि लाइन तो यह इस तरह ठीक है तो यह होगे सारी वैलिउस अब साइन यह सबसे पहले आएगा जीरो डिगरी देन 30 डिगरी 45 डिगरी 60 डिगरी 90 डिगरी एंगल आ गया भी होते हैं यहां से लिए पूरा आपकर यहां से गूम के ऐसे पूरा वापस आगए यह पूरा मोशन होता है 360 डिगरी का अगर 360 डिगरी का पूरा एक सर्कुलर मोशन होता है तो हमारे पास एंगल भी कम्प्लीट 360 तक होते हैं पर हम मेजर आपके यह जो 10th का लेवल है 10th लेवल तक हमें सिर्फ 90 तक का मेजरमेंट चाहिए देखिए यहां पर यह है 0 डिगरी और यह हो जाएगा 90 360 डिगरी गरहें 19 तक के मेजरामेंट मालूम है 90 तक मेजरामेंट में किसी बंडाइब कर लिये तो नेक्स जो है इसी से complete करते हैं तो साइन अब इसको calculate कीजिए यह जो हमने starting यहां से किया था जीरो पॉन सम्थिंग क्या होता है जीरो अच्छा जी वन का अंडरूट क्या होता है वन फोर का अंडरूट क्या होता है टू यह setting हो जाएगे बना होगा बॉन का अंडरूट कितना होगा टू शीरो जीरो डिगरी कितना होता है जीरो साइन 30 डिगरी कितना होता है 1 by 2 साइन 45 डिगरी 1 by root 2 साइन 60 डिगरी अंड रूट 3 by 2 साइन 90 डिगरी 1 तो यह होगे measurement clear पढ़ना आ गया अब दिखिए आपको निकालना है cost यह वाला जो last में है यह बन जाएगा first second last बन जाएगा second यह इधरी रहेगा और यह जो second था यह second last बन जाएगा और यह first वाला था यह last बन जाएगा समझ में है अब निकालना है टैन थेटा टैन का फॉर्मला क्या पड़ा हुआ है टैन का फॉर्मला हमने पड़ा था है that is sign theta divided by cost theta अधर sign की value को Say bardziej कर देंगे तो किया आएगा taka टेटेटर तो देखिए टैन पिद्टैन रफॉर्मला कुत गोफाण वंवान कितना है जीरो को बनसे डिवाइड बीड़ा जाएगा 2 by under root 3 कट गया कितना असरा देगा 1 by under root 3 मतलब अगर आपको इससे divide करना है आप direct divide कर सकते हैं या फिर ये 1 by 2 पहले लिखेंगे 1 by 2 और ये reciprocal करके multiply कर देंगे same बात है ठीक है ये कट जाए कितना देगा 1 by under root 3 ठीक है इसी तरह ये solve करेंगे same quantity है same quantity को डिवाइड करने से कितना आता है 1 इसको डिवाइड करेंगे ये 2 पर चला ये under root 3 अब mathematics में ये देखिए 1 को 0 से कैसे डिवाइड करेंगे 1 का 0 पार्ट क्या होता है किसी भी mathematical term को अगर 0 से डिवाइड कर देते हैं तो वो कहलाता है not define not define मतलब इतना बड़ा नंबर कि वो हम काउंटी नहीं कर सकते not define और इसके लिए हम सिंबल क्या यूज करते हैं यह सिंबल यूज करते हैं किसी भी नंबर को एक लाग को एक करोड़ो 0 0 by 0 is also infinity ठीक है तो यह कहा जाएगा infinity ठीक है जी उसके बाद को सिकेंट थीटर को सिकेंट किसका रेक्सिप्रोकल होता है को सिकेंट होता है रेक्सिप्रोकल sign का ठीक है sign की value कितनी है 0 0 का रेक्सिप्रोकल मतलब अगर मैं 0 का रेक्सिप्रोकल करूंगा तो क्या जाएगा 1 by 0 कितना answer आएगा infinity को इसका है सिप्रोकल एंडरोट ना समे होन इसका से जो ग्हाद नियो का मतलब थे गाएग estás क किसी भी नंबर को से इन्फिनिटी और आप कैसी प्रोकल मतलब यह वन आ जाएगा अब सियक्त की यहां पी कितना जाएगा अंडरूट 2 अपॉन इसका कितना होजएगा टू बई 1 जीरो का एसी बॉकल क्या होता है इनफिनिटी ठीक है कॉट किसका एसी बॉकल है टैन का ठीक है जुरो कर arbeiten पौकल इंफिनीटी इसका अंडर्व्ट थ्टरी मीचे वन इनीचे वन लिख आ ना लिखो को संrage नी पड़ेगा वनकर इस का 1 वई नरू 30 इनफिनीटी का जिसी नमबर को अगा इन्फिनीटी से डिवाइड करतें इसी नंबर्क है इसार आगा ठीक है है तो हो जाएगी हमारा टेड़ और इस ही टेबल को यूझ कर Above करेंगे एक्षाइज के के इदर अब यह तो करेंडे टेबल में यह जो है इसको बोलते हैं कॉद्रेंट यहाँ से लिकि较त है this is called first quadrant यहां से लेके यहां तक second quadrant यहां से लेके यहां तक third quadrant 180 to 270 270 to 360 is fourth quadrant ठीक है चार quadrants होगे देखिए आपको एक शब्दी याद रखना all school to college या आप याद रख से आफ्टर स्कूल to college हना सारे स्कूल के बाद का जाते हैं college में आते हैं all का मतलब का है all का मतलब है zero से लेके 90 डिगरी तक जितने भी ट्रिगनोमेट्र के एंगल है सारे के सारे जितने भी साइन कास्ट एन को सीकेंट सीकेंट एन इस quadrant में सारे positive रहेंगे first quadrant में सबका measurement कहा रहता है positive second quadrant यहां से शुरू होगा 90 to 180 school मतलब आपका first letter देखिए school का first letter है s और इसका मतलब sin theta और sin का उल्टा क्या होता है cosecant theta ठीक है तो यह जो second quadrant है इसमें sin theta की value positive होती है और एक cosecant theta गी sin theta और cosecant theta थर्ड कोडरेंट कहां से start है 180 to 270 तो यहां पर T T से याद रखे T से क्या रहे है tan theta और उसके बाद क्या है cot theta टैन का उल्टा क्या होता है तो थर्ड में positive रहेगा बाकि चार एंगल क्या रहेंगे negative लास्ट वाला देखिए यहां से यहां तक सी से start हो रहा है सी से कौन स्टार्ट होता है cos theta cos का उल्टा क्या रहेगा secant theta यह दोनों तो रहेंगे 4th quadrant में positive बाकि सारे एंगल क्या रहेंगे negative इए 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 पिल्टा